दमाद विजय मिश्रा ने अपने सास से पैसों की मांग की तो सास सरोशर्मा ने पैसा देने से इंकार करते हुए दमाद के परिवार वालों को वाली देना प्रारम कर दिया जिस परावेश में आकर दमाद ने घटिया के खूरे से वार कर अपने सास को खून से लगपत कर दिया जिसे उसकी मौके पर ही मौत हो गई और दमाद वहां से फरार हो गया देराच जब पती देव शेरन सर्मा घर आया तो पत्नी को खूम से लगपत देख मामले की जानकारी थाने में दी और मामले पर बड़ी सफलता पाते हुए गंड़ाई पुलिस ने महत 24 गंटे में मामले को सुचा लिया विते दिनाग 4 अवंबर को गंड़ाई के नजगी की ग्राम पंचयाद देवपूरा में 41 वर्षिय महिला का शव उसी के घर पर फूम से लगपत मिले हालत में मिला मामले को लेकर पती देवशरन चर्मा निवासी देवपूरा ने थाने आकर रिपोर्ट दर्श कराया और अपने रिपोर्ट में बताया कि जब मैं घर पहुचा तो घर में बाहर से ताला लगा हुआ था जिसकी दूसरी चावी घर के अंदर था पड़ोस की लड़के को दिवार फान कर अंदर बेच चावी मंगवाया और घर के अंदर जाकर देखा कि पत्नी सरोश शर्मा बृत अवस्था में पड़ी थी सीर से काफी खून निकल गया था पास पड़े खटिया की खूरे में भ जी जोसी को अगत कराया गया है और उनके दिशा निर्देशन पर घटना की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए टीम बनाया गया जिसमे धाना प्रभारी शुसमा सिंग, उपनिरिक्षक रामनात पुर्ष्याम, उपनिरिक्षक राके साहू, हिम्मत यादाओ, प्रधान अरक्षक मुस्सकीन खान, अरक्षक राके साहू, लखेश्वर पटियल द्वारात्वरित करवाही करते हुए मृतिका के आजपडों से पूस्ताच किया गया जिस पर पता चला कि घटना दिना को शाम उसके घर के बाहर उसके दमाद विजय मिश्रा को बाइक में देखा ग गया और मेरे परिवार और खांदान को भी भला बुरा कहने लगी जिस पर आवेश में आकर पास पड़े लकडी के खूड़े से बाइकान के पीछे मार दिया जिससे सरोश शर्मा की बृत्की हो गई घबराट में घर में ताला लगा कर चाबी लेकर वहां से भाग गया था हडबडी के कारण मेरे रास्ते में एक्सिरेंट हो गया जिससे चेहरे पर चोट आई है इस प्रकरण में आरोपी के वैशाली नगर भिलाई सित किराय के मकान से घटना दिनांको आरोपी द्वारा पहने कपड़े वचाबी तथा उसके भाई की गंच पारा दुर्गश्तित बुकान से काले रंग की होंडा साइन को जब क्या गया है प्रकरण में आरोपी को निय जब लोट के आया तो देखा कि इसे घर में बाहर में ताला बंध है तो उसको अन्होनी के असंता हुई थोड़ी देर देखा कुछ समझ भी नहीं आया तो पीछे से एक बच्चे को गाउं के बेजा तो जाकर को फूल करके उसके अंगर में घुसा घर के अंगर देखा तो जो प्रहती की पत्मी है वह रख रजीत वस्ता में उसके शिर में छोट करनी हुई थी पास में खडिया का खुड़ा पड़ा हुआ था उसा वस्ता में देखता कुछ ने बताया फिर जाकर के सब लोगों ने देखा खाने पे रिपोर्ट होने पर आप धानावरा वाली सब्सक्राइब करता है और इसमें उसके द्वारा जो खाने में हरवडी में बाते समय में ताला बंतर की वहागा था वो चाहिए उसके बदूरेंदर के परमत किया गया है और जाते जाते बाते समय में उसके शरीर में जो चोटे आई है तो उसका बनाजिया वगारा पराया गया है